यूटूब एब पर घंटी बजाओ और खबरे अभी तक की हर खबर की अपडेट पाओ चलि आगे बढ़ेंगे शिमला काल का हैरिटेज लेल्वे लाइन पर आज स्वच्चता अभियान के शुरुआत की गई राजपाल अचारे देवरात और कारेकारी मुख्य नयाएधीश संजे कुमार की मौजूदगी में इस अभियान की शुरुआत की गई आपको बता दें कि शिमला काल का रेल लाइन को युनेस्को हैरिटेज का दर्जा भी मिला हुआ है और ये रेल्वे ट्रैक पूरी दुनिया में मशूर है इसी खबर पर ज्यादा जानकारी लेंगे उमेश शर्मा हमारे समराता फोन लाइन पर जुर गए है शिमला से उमेश जिस तरीके से काफी मशूर ये रेल्वे ट्रैक है इसे लेकर ज्यादा क्या जानकारी है आपके पास जानकारी तो इसको लेकर बहुत बड़ी जानकारी है। अपने हमें इसका जो सफर है काफी रोमांज कारी रहता है इसमें 103 सुरंगे हुआ करती थी जो अब 102 रह गई है तो बड़ी बड़ी सारी खासी ते इसको लेके हैं लेकिन आज की विशेश बात तो यह है कि इसको हरीटेज रेलवे लाइन के ट्रेक को सुंदर बनाने के लिए इसके लिए जो एक अभियान आज शुरू किया लिगल से जो अथार्टी है वादी करने है उसमें इस अभियान का शुबार्म किया लीड लिया है प्रदेश के राजबाल और प्रदेश के कारेकारी जो मुक्चे में आई दीश है हिमाचलाही कोड के उन्होंने इसको लीड लिया हो खुद जन का करीब दस जार से पंदर जार के बीच में लोग इस सफ़या अभियान में भाग लेंगे लगए नबे किलोमेटर का सफर है और पैंटीस क्यों डेपार्टमेंट है गर्मेंट के तो के लावा स्कूल, कॉलेज, इनिस्ट्री, एंजियों के तमाम लोग लगबच दस से पंदर जार की तादा बताई जा रही है जो इस अभियान में शिम्ला से लिखर कालका ट्रेक की सफाई करेंगे तो एक बहुत बड़ा सफाई अभियान खाकर रेलिवेट ट्रेक को साफ करने के लिए अपनी तरह का पहला अभियान है जिसने की करेंगे तो एक तंदेश देने की कोशी की जारी है कि जो हमारी है कि हमारी दृफ़र बड़ा श को स्रक्शिर रखा जाए और तो उसको इसको कैसी उसका सदू क्यों कि लंबे ताइंग तक किया जाए दुनिया के लिए इक मौडल मनें तो अपने आप में ये जो श्वार म और जो स्थानी लोग हैं, एंजियोस हैं, और स्कूल के बच्चे, इनिस्टी के बच्चे, जिनके मादे में एक संबेश दिया रहा सफाई का, तो इसकी इंपोर्टेंस इस बाते में मानी जासी है, अपनी तरह का बहुत बड़ा अभियान है, सफाई को लेके, आज देखते ह यह सफाई अभियान लोगों की पार्टेंस सफल हो पाता है, उसके चासपन बेश चाहरा है, लेकिन यह मात उपोर्ण है कि इस तरह की भरवार को साफ रख्चे से जोई रखने की दूरत है, बिलकुल उमेश तो माना जा सकता है कि काफी एहम यह जो सवच्चता अभियान को साफ किया जाएगा और कई वहाँ पर सफाई कर्मियाद जूटेंगे और स्वच्चता अभियान की शुरूआत की जाएगी